हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए बच्चों, हम सभी आज कक्षा चौथी की वर्कशीट सॉल्व करते हैं। सप्ताह है पहला, विषय है सामाजिक ज्ञान, उपविषय भारत एक परिचय। चलिए बच्चों, भारत एक परिचय देखिए, हम यहाँ भारत के बारे में कुछ जानते हैं। बच्चों, यहाँ पे भारत का मानचित्र दिया गया है, मैप दिया गया है, जिसमें हमें अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश भी दिए गए हैं, राज्य दिए गए हैं, देश देश की राजधानी दी गई हैं। तो हम यहाँ सभी इस मानचित्र के द्वारा सारी जो है उनकी जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। अब चलिए बच्चों, हम पहला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे देखिए बच्चों, प्रश्न पहला है, रिक्त स्थान भरिए। रिक्त स्थान देखिए बच्चों, हमारे देश का नाम क्या है? हमारे देश का नाम भारत है। मानचित्र में ऊपर की ओर खाली स्थान दिशा को दर्शाया जाता है। देखिए बच्चों, हमारी जो दिशाएँ हैं वो चार होती हैं, आप सभी को पता है। कौन-कौन सी दिशाएँ होती हैं बच्चों देखिए। तो देखिए बच्चों, ये होती है हमारी उत्तर दिशा, ये होती है हमारी दक्षिण दिशा, ये होती है पूरब और ये होती है पश्चिम। ठीक है बच्चों, सभी को आया समझ में? तो देखिए बच्चों, हमसे पूछा गया है कि जो हमारे मानचित्र है इसमें ऊपर वाली दिशा कौन सी है? तो बच्चों ऊपर वाली दिशा है उत्तर दिशा, ठीक है। भारत के दक्षिण में खाली स्थान महासागर है। कौन सा महासागर है बच्चों? देखिए यहाँ पे हिंद महासागर, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे हम हिंद, हिंद महासागर। दिल्ली के सटे राज्य कौन-कौन से हैं बच्चों? देखिए बच्चों, दिल्ली के पास है हरियाणा और उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे हम हरियाणा और उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दूसरा है, भारत के मानचित्र को देखकर सही उत्तर चुनिए और अपनी कॉपी में लिखिए। भारत में कितने राज्य हैं? भारत में कितने राज्य बच्चों? भारत में 28 राज्य हैं, ठीक है। सभी को पता होना चाहिए कि हमारे भारत में 28 राज्य हैं। भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? भारत में 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत के उत्तर में स्थित राज्य कौन सा है? बच्चों भारत के उत्तर में स्थित राज्य कौन सा है? अब सभी को पता होना चाहिए कि भारत के जो उत्तर में है वो कौन सा देश है? तो ये है हमारा राज्य है हिमाचल प्रदेश। भारत के दक्षिण में स्थित राज्य कौन सा है? दक्षिण में है केरल। ठीक है बच्चों। भारत के पश्चिम में कौन सा सागर स्थित है? कौन सा सागर स्थित है बच्चों? अरब सागर स्थित है। कौन सा राज्य बंगाल की खाड़ी से सटा है? कौन सा सटा है बच्चों? तो आप सभी को पता होना चाहिए कि जो बंगाल की खाड़ी है उससे कौन सा राज्य सटा है। तो देखिए बच्चों, यहाँ बंगाल की खाड़ी है। बंगाल की खाड़ी से कौन सा राज्य सटा हुआ है? आंध्र प्रदेश। ठीक है। इनमें से कौन सा राज्य अरब सागर से सटा है? अरब सागर है बच्चों, ये रहा अरब सागर के पास है गोवा। ठीक है। कौन सा राज्य भारत के सबसे पूर्व में स्थित है? और बच्चों सबसे पूर्व में स्थित कौन सा है? तो देखिए सबसे पूर्व में है नागालैंड। ठीक है, तो नागालैंड यहाँ पे हमारा सही उत्तर हो जाएगा। सभी को आया समझ में बच्चों अच्छे से? तो चलिए बच्चों अब हम अगला प्रश्न देखते हैं हमारा। अगला प्रश्न है बच्चों हमारा, मुख्य चारों दिशाओं के नाम लिखिए। बच्चों चार दिशाएं होती हैं तो हम लिखेंगे उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। ठीक है बच्चों, ये हमारी चार दिशाएं हैं और चारों दिशाओं के हमने यहाँ पे नाम लिख दिए हैं। अब बच्चों प्रश्न नंबर चार देखिए, उगते सूर्य के साथ पहाड़ों का सुंदर चित्र बनाइए और महसूस कीजिए कि आप वहाँ घूमने गए हुए हैं। बच्चों देखिए, आपको उगते हुए सूरज का एक चित्र बनाना है सुंदर सा। ठीक है, इस तरह से सभी को अपनी कॉपी में एक सुंदर सा चित्र बनाना है और उसमें रंग भरना है। जीवन कौशल, परिवार के साथ संबंध। प्रश्न, अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखिए। देखिए बच्चों, आप सभी के परिवार में दादाजी होंगे तो दादाजी का आपको ऐसे करके यहाँ नाम लिखना है। दादी जी होंगी तो दादी जी का आपको इस तरह से नाम लिखना है। पिताजी, माताजी, ठीक है, चाचा जी, चाचा, चाची, भाई, बहन, इस तरह से बच्चों आपको सबको इस तरह से लिख करके और सभी के आपको नाम लिखने हैं और इस तरह से आपको ये अपना प्रश्न पूरा करना है। सभी को समझ में आया किस तरह से आपको अपना ये प्रश्न पूरा करना है? बच्चों देखिए, आप सभी को देख मेरा वीडियो देखना है और अपनी वर्कशीट को सॉल्व करनी है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों आप सभी मेरे वीडियोस को कंटिन्यू देखते रहिए ताकि आप आपको हेल्प मिले अपनी वर्कशीट को सॉल्व करने में। Thank you प्यारे बच्चों, have a nice day.